Hello friends, welcome to Genius GK Star. Friends, आज के इस वीडियो में हम संविधान दिवस पर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में हम कवर करेंगे। सो फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन आपके आने वाले सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। यदि आपको इनमें से किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता तो आंसर कमेंट बॉक्स बता सकते हैं। सो फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं। प्रतिवर्ष संविधान दिवस constitution day कब मनाया जाता है? राइट आंसर है ऑप्शन बी 26 नवंबर को। देखिए, प्रतिवर्ष संविधान दिवस 26 नवंबर को मनाया जाता है क्योंकि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारे देश का संविधान बनकर तैयार हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को किसके द्वारा अधिनियमित किया गया था? राइट आंसर है ऑप्शन ए संविधान सभा द्वारा। देखिए, भारतीय संविधान को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान सभा द्वारा अंगीकृत किया गया था और भारतीय संविधान के प्रारूप पर संविधान सभा के कुल दो सौ निन्यानवे सदस्यों में से दो सौ चौरासी सदस्यों द्वारा हस्ताक्षर किए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कब हुआ था? राइट आंसर है ऑप्शन बी 9 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। देखिए, भारतीय संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को हुई थी, जिसका अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को बनाया गया था और संविधान सभा की पहली बैठक में मुस्लिम लीग शामिल नहीं हुई थी और इस बैठक में तीन सौ नवासी सदस्यों में से केवल 211 सदस्यों ने भाग लिया था और 11 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को संविधान सभा ने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को निर्विरोध संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष के रूप में निर्वाचित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? राइट आंसर है option D doctor Sachchidanand Sinha. देखिए, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा और संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन बने थे? Doctor Rajendra Prasad. Next question, Bharat में गणतंत्र दिवस कब मनाया जाता है? राइट आंसर है ऑप्शन सी 26 जनवरी को। देखिए, भारत में गणतंत्र दिवस प्रत्येक वर्ष 26 जनवरी को मनाया जाता है क्योंकि 26 जनवरी 1950 को हमारे देश का संविधान को लागू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में संविधान में गणतंत्रात्मक व्यवस्था किस देश के संविधान से ली गई है? राइट आंसर है ऑप्शन डी, फ्रांस के संविधान से। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान द्वारा समक्ष संविधान की प्रस्तावना किसने प्रस्तुत की थी? राइट आंसर है ऑप्शन ए, जवाहरलाल नेहरू ने। देखिए, संविधान सभा की तीसरी बैठक में तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को हुई थी और इस दिन जवाहरलाल नेहरू द्वारा संविधान के समक्ष संविधान की प्रस्तावना या उद्देशिका का प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया था और इस उद्देश्य प्रस्ताव यानी ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन के प्रारूप में भारत के भावी प्रभुत्व संपन्न लोकतांत्रिक गणराज्य की रूपरेखा प्रस्तुत की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान सभा के कानूनी सलाहकार कौन थे? राइट आंसर है option C, B N Rao. देखिए, संविधान सभा के कानूनी सलाहकार यानी लीगल एडवाइजर के रूप में बी एन राव को नियुक्त किया गया था। और बी एन राव इनका फुल फॉर्म क्या है? तो इनका पूरा नाम है sir Benegal Narasimha Rao. Next question, संविधान निर्माण में समय लगा था। राइट आंसर है ऑप्शन बी, दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन। देखिए, भारत का संविधान बनने में समय लगा था दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के निर्माण हेतु तो संविधान सभा के कुल कितने अधिवेशन आयोजित किए गए थे? राइट आंसर है ऑप्शन सी, ग्यारह अधिवेशन। देखिए, भारतीय संविधान के निर्माण में संविधान सभा यानी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन का समय लगा था और इस दौरान इसके कुल ग्यारह अधिवेशन हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान सभा में डॉक्टर बी आर अंबेडकर का निर्वाचन कहाँ हुआ था? राइट आंसर है ऑप्शन बी, बम्बई प्रेसिडेंसी से। देखिए, संविधान सभा के प्रारंभिक चुनाव उन्नीस सौ छियालीस में डॉक्टर बी आर अंबेडकर का निर्वाचन अविभाजित भारत के बंगाल प्रांत के पूर्वी भाग से हुआ था और देश के विभाजन के पश्चात यह क्षेत्र पाकिस्तान में चले जाने के कारण डॉक्टर बी आर अंबेडकर का बम्बई प्रेसिडेंसी के पूना संसदीय क्षेत्र से उपचुनाव में निर्वाचित हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है? राइट आंसर है ऑप्शन सी, उद्देशिका यानी प्रियम्बल। भारत की प्रस्तावना भारत के संविधान की आत्मा कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान सभा के प्रारूप समिति यानी ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष कौन थे? राइट आंसर है option C doctor B R Ambedkar. देखिए, संविधान सभा के प्रारूप समिति यानी ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष थे doctor B R Ambedkar. Next question, भारतीय संविधान का निर्माता किसे कहा जाता है? राइट आंसर है option B B R Ambedkar को। देखिए, फादर्स ऑफ indian constitution कहा जाता है डॉक्टर बी आर अंबेडकर को। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान सभा ने महिला सदस्यों की कुल संख्या कितनी थी? राइट आंसर है ऑप्शन डी पंद्रह। देखिए, भारतीय संविधान सभा में महिला सदस्यों की संख्या थी पंद्रह। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? राइट आंसर है ऑप्शन डी दिल्ली में। देखिए, भारतीय संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन हुआ था दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाथ से लिखा गया संविधान को किस गैस के बीच रखा गया है? राइट आंसर है option C nitrogen gas. Next question, Bharat के संविधान में कितने मौलिक अधिकार हैं? राइट आंसर है ऑप्शन ए छः। देखिए, भारतीय संविधान में कुल छः मौलिक अधिकार हैं। पहला समानता का अधिकार और दूसरा है स्वतंत्रता का अधिकार और तीसरा है शोषण के विरुद्ध अधिकार और चौथा है धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार और पांचवा है संस्कृत और शिक्षा संबंधी अधिकार और छठा है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। सो फ्रेंड्स, यदि आपको यह वीडियो पसंद आए इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। यदि आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.